असलाम अलेकूं माउंट्टू स्टूरेंट्स कैसे हैं आप सब लोग अच्छा जी आज उर्दू में हमारा उन्वान है शराथी 9 और ये आपकी किताब का सफा नंबर है 15 आज हमने शराथी 9 के पढ़ाई करनी है और ये आपके उर्दू की बुक का पेच है तो हम उर्दू की बुक का पेच नंबर 15 ओपन करते हैं जी ये है पेच नंबर 15 अब सबसे पहले देखिए कि आपने देखना है कि क्या लिखा हुआ है पहचानिये ये हैं पहचानिये यहाँ पे उन्होंने कुछ हरूफ ऐसे दिये हैं जिनको आपने याद करना है सबसे बहले मैं आपके लिए पढ़ती हूँ पहला है दाल, डाल, जाल ठीक है ये किसकी फैमिली है ये दाल की फैमिली है फिर है रे, अडे, जे, ये ये हो गई रे की फैमिली दाल की फैमिली, रे की फैमिली फिर उसके बाद आता है बाओ और अली ठीक है? कितने ह़रूफ है ये? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये है 9, यानि कि 9 तो ये हरूफ क्या कहलाते है? ये कहलाते हैं शरार्ती 9 दाल की फैमली, रे की फैमली, बाव और अली अब ये क्यों शरार्ती 9 कहलाते है? वो इसलिए कि ये जो अपने बाद में आने वाले हरूफ के साथ जो है वो नहीं मिलते यानि कि इनके बाद अगर कोई हर्फ आता है तो उसके साथ ये नहीं मिलते लेकिन इससे पहले आने वाले जितने भी हर्फ होते हैं उनके साथ ये मिलकर एक नया लफ्स बना लेते हैं बाद में आने वाले हरुफ के साथ भी मिल जाते हैं लफ्स बनाते हैं लेकिन उनके साथ ये दोस्ती नहीं करते हैं यानि कि उनके साथ जूड कर नहीं रहते हैं उनसे अलग रहते हैं लेकिन जो हर्फ उनसे पहले आता है उसके साथ ये दोस्ती भी कर लेते हैं और उनसे मिल भी जाते हैं यानि कि उनके साथ जूड जाते हैं आपने सिरफ इनके नाम याद करने हैं और ये याद रखना है कि क कौन-कौन से शराती 9 है, ठीके, कौन से हरूफ जो हैं, वो शराती 9 कहलाते हैं, मैं एक दफ़ा फिर आपके लिए पढ़ देती हूँ, दाल, डाल, जाल, रे, अडे, जे, ये, वाओ, अली, ये हैं शराती 9, और क्यों है शराती 9, कि अपने से पहले आने वाले हर्फ के साथ ये मिल जाते हैं, लेकिन जो इनके बाद आता है, उससे ये नहीं मिलते ना जुड़ते हैं, ठीके, इसलिए ये शराती 9 कहलाते हैं, अब आपने इस सफ़े पे क्या करना है, मीचे हैं रंग भरिये, शराती हरूफ में रंग भरिये, यहां पर जितने भी हरूफ लिखे में उन میں से जो भी शराती हरूफ हैं, उन में आपने रंग भरना है, थीके, जेसे डाल है, अड़े है, ये है, फिर डाल है, फिर जे है, अलीफ है, जाल, बाओ, रे. ये सारे क्या एं शराती हरूफ, ये क्या है शराती हरूफ. सबसे easiest page जो है आपको याद रखें कि दाल की फैमिली, रे की फैमिली, अलिफ और बाउं ये सारे शरार्थी नौ है ठीके इस तरह आपको easy रह जाएगा याद करने में आपने इस page की पढ़ाई करने है यानि कि शरार्थी नौ को जो है वो याद रखना है ओके शुक्रिया